हेलो एवरिवान आज बात करते हैं कर्मा क्रेक्शन 12th house के तो तो हमारे पास किसी की भी कुंडी नहीं है और जब मैं किसी सेलिब्रीटी की कुंडी लूगी तो तो मैं ना मेंचिन करती हूँ कहां से डेट अलिया है डेट ओबार टाइम प्लेस सब बताती हूँ लेकिन मान ल लगन से डेकर मीन तक एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आट, आट, नौ, दस, केर अबारा इसको गोलते हैं काल पुष्टी कुंडी में से मीन तक अगर मीन में यानि 12th house में केतू है तो केतू क्या है केतू मतलब काट तो यहां से कट जाओ अब यह क्या है 12th house क्या है हमारा physical relation यहीं बनता है 12th house, सुख बाव देखना है न पतनी का, तो यहां से देखेंगे, अगर पतनी की उनली में देखना है तो 6th house देखें है, 7th से 12th house, 12th house मार क्या है, comfort zone, physical relationship, और केतू यहाता है कि नहीं बनाना है, आपको अध्यात्मिक तामे जाना है, तो कौन जाना क्योंकि कार्टत्व कौन है, सेटन, और सेटन को दो बातों से नफरत है, प्यार, वो किस टिडिया का नाम है, relationship, वो मुझे पता नहीं है, मुझे तो दो यह चीज़े पता है, दुख और बिमारी, बाकि केतू की त्रिकोर्मेशा नहीं हो, तो करम योगी बनाते हैं, तो का बहुत इजी वर्ड है शायद, लेकिन यह साइकिल ऐसी है कि कभी कतम नहीं होगी, क्योंकि हमारी चाहे ही कतम नहीं होती, अगर ट्वेल्था उसमें के, तो यह उसको फिजिकल सैटिसफेक्शन ही नहीं अगर मिला, तो क्या वो दुबारे शादी नहीं करेगा, आरा सोचन ठीक है, फोर्थाउस में, वो आपके क्रियामान में है, कि मैं अभी सोच रहा हूँ, जो सोचते हो वो इकठा कहा हो जाता है, फोर्थाउस में इकठा हो जाता है, तो इसलिए, अब हम प्लैनेट वाइस लेंगे, कि मोक्ष तो खैर किसी का नहीं है, कुछ बाते सिर्फ जो लोग अपना एक्सपीजिन्स बताते हैं, मुझे विश्वास नहीं आता किसी पर, मैं तब ही विश्वास कर पाऊंगी, यह चीज़े होती है कि नहीं होती है, बात रही, अगर यहां पर जुपिटर है, खुद के साथ जुपिटर है, तो उसकी डिजायर क्या रहेंगी तो फिर पैसे की डिजायर को पूरा करने के लिए उसको दुपार आना पड़ेगा, अगर मंगर है, एक्स्ट्रीम सेक्शिली अफ़र्ट इंसान नालता है, तो वो उसको साटिस्पेक्शिन मिलने नहीं देगा, तो दुपारा आना पड़ेगा, चंद्रमा क्या है, एक सप जितने सपने उसके मन में थौर्ट चले, जो विचार चले, उसी साथ उसने जिद्दिगी नहीं जिये, तो अभी उसको दुपारा पूरा करने के लिए आना पड़ेगा, फिर है मर्करी, अगर मर्करी 12th हाउस में है, तो बहुत कैल्कुलियोटिव है ना मर्करी, किस चीज इसलिए उसको भी आना पड़ेगा, कि दुपारा आओ नीचे पढ़ो, और जिस मुकाम पर पहुझना चाहते हो, पढ़कर लक्षमी को गिन करो, यानि पढ़कर लक्षमी आएगी, इसके बार लेते हैं, वीनस एक्जालडेशन, तो मूत रिकॉर्ड राशी चली जाएगी लिब्रा, तो यहां वो रिलेशनशिप में बैलंस नहीं है, उसके लाइफ में, तो रिलेशनशिप से सैटिस्फेक्शन नहीं है, तो दवारा रिलेशनशिप यानि शादी के लिए उसको दवारा से फिर से आना पड़ेगा, इसके बार ले लेते हैं, अगर राहुकूद ह अगर विश्वास करता है, अब यहां पाइसे में है, कि उसके उपर कर्स क्या है, मंदिर के नाम पर, दान लेकर, लोगों को जूट बोलकर पैसा कमाया है, तो इस जरह में क्या है, उसके प्रारब्द बन जाएंगे, उसके पैसे के लिए भी तरसेगा, और मुक्ष के कर रहे हैं, जो करम थीरी की बात कर रहे हैं, कि के तू, क्या मुक्ष दे सकता है, के तू आपको मुक्ष नहीं देगा, मुक्ष एक शब्द बना दिया आप लोगोंने, किसने देखा हैं मुक्ष, जिनोंने, जो चलेगे, उन्होंने देखा है, जो रह रहे हैं, उन्होंने में लाया गया, जितनी किताबें हैं उतनी उलजाएंगे, इसलिए सारे डारेक्ट जाते हैं, इसने पढ़ा हुआ न यही पढ़ के हमें पता दे, क्योंकि हम अपना एफ़र्ड नहीं डालना चाते हैं, हमको हमेशा कि अलगतर प्रोज कर चीज मिल जाए हमें, और हम करते हैं मैं तो जो पढ़ती हूँ, कितना लिंक अप कर पाती हूँ, शाद एक परसेंट भी नहीं, लेकिन पढ़ रही हूँ, इसलिए नहीं कि कुछ इचीव करना है, या बहुत अपना नाम करना है, इसलिए कि लिखा क्या हुआ पता होना चाहिए, जान ने जितनी चीजे पताई हैं, उसमें एक परसेंट में भी होई नहीं चलेगा, क्योंकि वो ग्रस आशरम में रहकर हो नहीं सकता, अगर आप पुन्य की बात कर रहे हो, तो सबसे पहले क्या है, इतने उन्होंने उपाय जो नारत पुरान में बता रखे हैं, वो अब हो नहीं सकते, चीजे अब है ही इतने ही तो आपको पाय क्या करोगे, इसलिए रेमेडी थियोरी तो बिल्कुल ही गलत है, रेमेडी का मतलब क्या है, आप इस चीज से बच रहे हो, और तुबारा सी यह करने की कोशिच कर रहे हो, क्योंकि आपकी आत्मा जानती कुछ गलत हुआ है, तो लोग आपको एक हो अरे हम तो भगवान को बहुत मानते, क्यों जो पहले साथ साल जिकिया, वो शनी नोटिस्ट नहीं करेंगे, वो पहले नोटिस्ट करेंगे, क्योंकि वो एक्टिवेट कभ होते है, सिक्स्टी के बाद ही वो देते पनिश्मेंट, दूसरे पड़ा पर, इसलिए कोई मोक्ष कि बाद तो नहीं करें मोक्ष कोई नहीं है साथ बता हूँ, मैं करोगी, मैं मोक्ष की बाद करूँ, पहले आमें प्लैनट ने पता, अगर प्लैनट शत्रत है मा लेज़े वहाँ एक प्लैनने रहें सूरे सूरे यहां पर मारनाकर का थफा is wild क्योंकि उसकी पावर पूजीशन नहीं है तो वह वापिस से पावर पाने के लिए आएगा उसके पास सथा नहीं है वो सत्ता की लालच में तुबारा जनम लेगा यहां पर राहू केतु के एकसेस हमें उल्चा देते हैं राहू कहता है पाना है केतु कहता है जाने दो यह लड़ाई यह दो अंतियुद इसलिए हमारा जनम साथ के साथ है आपने ग्राफिक्स बोल सकते आपको कि एक तरफ विश्य भगवान का विशाल रूप है एक तरफ से लोग जा रहे हैं दूसी तरफ से लोग आ रहे हैं कि शरीर मर जाता है आत्मा अमा रहती है और तबारा से चनम होता है यह देखा होगा आपने विश्य यही साइकिल है पूरा इसलिए मुष्य है ही नहीं हाँ कोई अगर आके कहता है तो मैं बताने सकती आपको जिसने मतलब पूरा यह साइकिल बारा जनमों का तो बारा से उपनी योनियों होगी है जितना लिखा हुआ है हमारे शास्त्रों में तो बिलीव नहीं करना चाहिए क्योंकि मुझे अब यह सारी स्टूरिस लगती है और हम बहुत इंट्रस्टिंग वे से सुनते हैं इंशी जोंको आप देख लिजिए पोड़कास्ट पे क्या क्या निकल के आ रहा है द्वापर युगया द्रिता युगया है हनुआ जी ऐसे थे क्या आज ही सुन रहे है क्या आज ही लिखा गया है दुनिया की समस्या यह है ही नहीं उन लोगों की सिर्फ अगर आप सुनाते तो क्रियोस्टी है तो लोग सुनते हैं लेकिन समस्या यह ही नहीं समस्या मैंने वही जो तीन बताईन हैं जैसे जैसे आता जाता है अब सबसे पहले समस्या तो वही है पैसा दूसरा गया है गवर्मेंट जो अब तीसरा आप जो सबसे ज़्यदा केस आ रहे हैं वो आरे हैं डायवर्स के और आए भी अपर दुनिया को इन बतों में और मेरा युद्ध थोड़ा अलग है कि अगर अपना सच पता हो तो पेशन्स आ जाता है और शनी यही जाते हैं आप आपके अंदर धारे आ जाए क्योंकि ये कर्म का मंत्र है मोक्ष की तो बात आप रहने दीजिए तो इसी तरह आप सच से जुड़े मेरे चैनल को आप ल